Hello guys, this is Anshul. आज हम बात करने वाले हैं covid 19 के केसेस के बारे में और उसकी वजह से जो अफेक्ट हो रहा है लोगों को oxygen की कमी हो रही है। गाइस, कहाँ पर oxygen की हमारे भारत में सप्लाई चेन टूटी जा रही है, कहाँ पर इसकी कमी हो रही है, कहाँ पर शॉर्टेज हो रही है, और हमारा देश जो अभी तक पूरी दुनिया को वैक्सीन देने के काबिल हो रहा था, दूसरों देशों को दे रहा था वैक्सीन, अचानक से सेकेंड वेव में कोरोना की क्या हो गया जिसकी वजह से हमें खुद दूसरे देशों से इम्पोर्ट करानी पड़ रही। तो पूरा इसका रीज़न जानते हैं, चलिए। गाइस, India में covid 19 के सेकंड वेव के बाद जो आ, हमारे स्टैटिक्स बताते हैं उसमें साढ़े तीन लाख से ज़्यादा केसेस पर डे के हिसाब से निकल रहे हैं और ये आगे बढ़ के आठ लाख पर डे भी जा सकते हैं जब इसका पीक आएगा, और पंद्रह मई तक इसका पीक आ सकता है। तो इन जो पंद्रह बीस दिन की जो गैप रहेगा इसमें हमें बहुत ज़्यादा संभल के काम करना पड़ेगा। जो सेकेंड वेव वाला कोरोना है जो अभी चल रहा है वो इतनी जल्दी फैलता है कि किसी भी एरिया में बहुत कम टाइम पर बहुत बड़े एरिया को कवर कर सकता है, बहुत बहुत जल्दी वहाँ पर फैल सकता है। गाइस, ये इतना ज़्यादा हार्मफुल है कि हमारे लंग्स को और हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को बहुत जल्दी अफेक्ट करने लगता है, और यहाँ तक कि अपने म्यूटेशन इतनी जल्दी करता है, इतने जल्दी अपने अपने कॉपी बनाता है कि जो कोरोना 2020 में आया था वो जो एक हफ्ते में फैलता था वो चीज़ हमारे लंग्स में कोरोना जल्दी जल्दी करके जो अभी कोरोना सेकेंड वेव का चल रहा है वो एक से दो दिन के अंदर फैल जाता है। गाइस, covid 19 हमारे लंग्स को मैंने बताया आपको बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है, तो जो भी covid 19 का पेशेंट होगा तो उसे लंग्स पे जब अटैक करेगा तो ये वाला covid 19 बहुत ज़्यादा लंग्स पे अटैक कर रहा है, तो जाहिर सी बात है कि उसे oxygen लेने में प्रॉब्लम होगी। अब वो एटमॉस्फेयर से डायरेक्टली क्यों नहीं सही से ले पा रहा oxygen, क्योंकि हमारे एटमॉस्फेयर में oxygen के अलावा भी कई सारी गैसेज होती, जैसे कि 78% में तो नाइट्रोजन होती है, उसके बाद 21% में oxygen होती और भी कई सारी छोटी मोटे अमाउंट में गैसेज होती। तो हम मतलब प्योर oxygen तो बिल्कुल नहीं लेते, इसलिए जो कोरोना पेशेंट होता है उसे प्योर oxygen चाहिए होता है, और प्योर oxygen ना मिलने की वजह से उसकी डेथ हो रही है, इतनी ज़्यादा हमें त्राहिमाम देखने को मिल रहा है। तो गाइज, हमें इसलिए इतना ज़्यादा oxygen की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है और oxygen की क्राइसिस हो रही है India में। India में मेनली oxygen दो पर्पस के लिए प्रोड्यूस की जाती है, पहला है मेडिकल पर्पस, दूसरा है इंडस्ट्रियल पर्पस। अब covid 19 के केसेस को देखते हुए सेकेंड वेव को गवर्नमेंट ने कह दिया है कि जितनी भी या कुछ जगहों को छोड़ के जितनी भी इंडस्ट्रियल की oxygen यूज़ में आती है वो मेडिकल पर्पस में डाइवर्ट कर दी जाएगी। अब इन जगहों को जो मेडिकल पर्पस में डाइवर्ट की जाएगी उसकी सप्लाई चेन को मैच करना बहुत हमारे लिए रिस्की काम है। ऊपर से अगर हम इसके स्टैटिक्स को देखें तो हमारे पास जितनी भी oxygen प्रोड्यूस होती वो होती है 7,800 मैट्रिक टन की, और हमारी जो डिमांड अभी प्रेजेंट में आ रही है आज को देखते हुए वो आ रही है हमारी 7,000 मैट्रिक टन की डिमांड आ रही है। तो मतलब हमारे पास oxygen की कमी तो नहीं है, लेकिन हम डिमांड और सप्लाई को मैच करना हमारे लिए एक बहुत बड़ा टारगेट होने वाला है, जो जिसकी वजह से हमें इतनी सारी deaths देखने को मिल रही है। लेकिन इसको आगे चलते हुए गवर्नमेंट ने कहा है कि हम अपनी oxygen की कैपेसिटी को बढ़ाते हुए नब्बे हज़ार मैट्रिक टन तक की आगे कैपेसिटी लेके जाएंगे। India में अभी oxygen की कमी नहीं है, लेकिन आगे चल के डिमांड ना बढ़ जाए covid की वजह से, इस वजह से गवर्नमेंट ने पहले से ही पचास हज़ार मैट्रिक टन के oxygen के इंपोर्ट का ऑर्डर दे दिया है और उसके इंपोर्ट का टेंडर भी जारी हो चुका है। जब oxygen गैस का प्रोडक्शन हो जाता है तो हम उसे लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी लिक्विड oxygen में कन्वर्ट कर लेते हैं, जिसे कन्वर्ट करने के लिए हमें उसको माइनस वन एट्टी थ्री डिग्री तक ठंडा करना पड़ता है ताकि oxygen गैस लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। अब आप लोग कहेंगे कि इसे oxygen गैस को लिक्विड फॉर्म में क्यों कन्वर्ट करते हैं? गैस लिक्विड फॉर्म में इसलिए कन्वर्ट करते हैं क्योंकि लिक्विड oxygen की डेंसिटी ज़्यादा होने की वजह से हम कम जगह पे ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं। जैसे कि आप oxygen गैस को सौ ट्रक्स में भर लीजिए और उतनी ही oxygen को आप कन्वर्ट कर लीजिए लिक्विड oxygen में, तो वही oxygen एक टैंक के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, एक टैंक में स्टोर हो सकती। तो इतनी अच्छी डेंसिटी होने की वजह से सब लोग oxygen को हमेशा लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करके रखते हैं ताकि ज़्यादा हम स्टोर कर सके कम जगह में। अब मेन प्रॉब्लम आती है कि हम इसे लेके कैसे जाएं, क्योंकि इतना ठंडा रखना पॉसिबल तो है नहीं, तो इसके लिए स्पेशल टैंकर्स बनाए जाते हैं जिनका नाम होता है क्रायोजेनिक टैंकर्स। इन टैंकर्स को स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है कहीं भी ले जाने के लिए ताकि इनको उस one minus one eighty three degree के टेम्परेचर पे ठंडा रखा जा सके और ताकि एक से दूसरी जगह तक कन्वर्ट करके ले जाया जा सके। Oxygen की डिमांड के अलावा भी India के पास कई प्रॉब्लम है, जैसे कि हमारे पास उतने बड़े ज़्यादा अमाउंट में क्रायोजेनिक टैंक्स नहीं है सप्लाई करने के लिए। हमारे पास छोटे-छोटे जो पेशेंट को oxygen जिन टैंक से दी जाती है oxygen के, वो भी उतने ज़्यादा अमाउंट में नहीं है, उनकी भी शॉर्टेज हो रही है। तो गवर्नमेंट ने बाहर देशों से इम्पोर्ट करा है, फ्रांस से, दुबई से, russia से, germany से, सिंगापुर से, इन देशों से क्रायोजेनिक टैंकर्स और कई सारे छोटे टैंकर्स जिनकी मदद से पेशेंट को oxygen दी जाती है, वो वाले टैंकर्स भी इंपोर्ट कराए हैं कि ताकि जल्दी से जल्दी हम इस शॉर्टेज या इस प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी निपटारा कर सकें। गाइस, टाटा कंपनी भी oxygen की सप्लाई में बहुत मदद कर रही है। टाटा कंपनी oxygen की सप्लाई के लिए क्रायोजेनिक टैंकर्स को बाहर विदेशों से मंगवा रही है। गाइस, वायुसेना और इंडियन रेलवे बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही हैं हमारी सप्लाई को, डिमांड को मैच करने के लिए। गाइस, वायुसेना का जो प्लेन होता है वो ट्रकों को oxygen के क्रायोजेनिक जो टैंकर्स होते हैं उनको सीधे फैक्ट्री से लोड करता है और जाके सीधे oxygen के जो गोडाउन्स होते हैं वहाँ पर छोड़ देता है ताकि वहाँ से हॉस्पिटल में सप्लाई हो सके। और जो इंडियन रेलवे होती है वो तो बहुत ही ज़्यादा सप्लाई कर रही है, क्योंकि एक बार में कई सारे टैंकर्स जो क्रायोजेनिक टैंकर्स होते हैं उनको एक साथ चढ़ा दिया जाता है ट्रेनों में, जो माल ढोने वाली गाड़ियाँ होती है, रेलगाड़ियाँ होती है, उनमें चढ़ा दिया जाता है तो एक बार में बहुत बड़ी अमाउंट में जो है oxygen लेके जा सकते हैं ये लोग। covid के केसेस को देखते हुए गवर्नमेंट ने फैसला लिया है कि अब वो ग्रीन कॉरिडोर के फॉर्मूले को यूज़ करेगी। ग्रीन कॉरिडोर को आप ऐसे समझ लीजिए कि कोई रोड है उस पर बिल्कुल ही सिग्नल दे दिया जाता है कि पूरी रोड में ग्रीन सिग्नल है, तो मतलब कहीं भी उनको रेड सिग्नल नहीं मिलेगा, ना कहीं भी उनको रोका जाएगा, ना वो कहीं भी जाम में फंसेंगी। वहाँ से एम्बुलेंस या कोई भी टैंक्स oxygen के होंगे वो निकाले जाएंगे, जिसकी वजह से जल्दी से जल्दी oxygen या कोई भी मरीज को एम्बुलेंस को हॉस्पिटल तक पहुँचाया जा सके।
इस फॉर्मूले को केजरीवाल ने जब मोदी जी की मीटिंग हुई थी तो उसमें भी इस बात का जिक्र किया गया था कि हम ग्रीन कॉरिडोर का यूज़ करें। गाइस, ग्रीन कॉरिडोर की मदद से हम जल्दी से जल्दी किसी भी पेशेंट को या किसी भी oxygen सिलेंडर को जल्दी से जल्दी पहुंचा सकते हैं हॉस्पिटल तक या कहीं भी फैक्ट्री तक, जिससे हमें बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा और हमारे covid के केसेस को कम करने के लिए एक बहुत अच्छा कदम है। भारत सरकार germany से डायरेक्टली oxygen जनरेशन प्लांट को एयरलिफ्ट कराएगी सीधे भारत के अंदर, जिसकी वजह से हमारी जो हॉस्पिटल की डिमांड है वो पूरी करी जाएगी। गाइज, ये oxygen जनरेशन प्लांट की कैपेसिटी पर मिनट 40 लीटर प्रोडक्शन की होती है और हर घंटे में 2400 लीटर प्रोडक्शन कर सकता है oxygen का, जो कि हमारी हॉस्पिटल डिमांड को पूरी करने के लिए बहुत ज़्यादा किफ़ायती साबित होगा। पीएम केयर फंड पिछले साल कोरोना को देखते हुए बनाया गया था, स्पेशली covid नाइन्टीन को pandemic को देखते हुए ही बनाया गया था। अब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि इन पैसों का यूज़ करके हम 551 oxygen जनरेशन प्लांट्स को इंस्टॉल करेंगे कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, जिसकी वजह से एक मेजर रोल रहने वाला oxygen की क्राइसिस को ख़त्म करने। अभी दिक्कत आ रही है कि जो छोटे सिलेंडर्स होते हैं जिनसे पेशेंट को oxygen दी जाती है उनकी भी शॉर्टेज हो गई। कई लोग अपने घर में स्टॉक करके बैठ गए हैं कि उनको आगे अगर प्रॉब्लम आई तो वो आगे यूज़ करेंगे सिलेंडर को, तो इनकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। और ऊपर से कई जगह ऐसी न्यूज़ आ रही है कि हमारे यहाँ oxygen लीक होने का हो खबर आ रही है। कई जगह हॉस्पिटल्स में जो पाइप होते हैं उनसे लीकेज हो रही है oxygen की। नासिक में अभी oxygen का जो सिलेंडर था उसमें से लीकेज हो गई, जिसकी वजह से 22 लोगों की मौत हो गई। तो कहते हैं ना, गरीबी में आटा गीला वाली हालत हो गई है हमारी।
गाइस, अगर oxygen की यूजेस की बात करें तो जो हम पल्स ऑक्सीमीटर से जब नापते हैं हमारे उंगली से, तो हमारा जो oxygen का लेवल है जब वो 94 से नीचे होता है हम तभी oxygen को यूज करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि 92 या 93 आ गया तो इंस्टेंटली हमें oxygen ही चाहिए होगा, तो हम प्रोनिंग प्रोसेस का यूज करते हैं। लेकिन कई बार क्या हो रहा है, व्हाट्सएप ग्रुप में जो फालतू के मैसेज फैलाए जा रहे हैं उसमें कह रहे हैं सिर्फ उल्टा लेट जाओ तो तुम्हारा oxygen का लेवल शुरू हो जाएगा। तो उसके लिए आप यूट्यूब पे कई सारी वीडियोस दे सकते हैं, प्रोनिंग प्रोसेस लिख के आप कोई भी वीडियो देख लीजिए, वहां पर प्रॉपरली आपको बताया जाएगा कि अगर आपकी oxygen का लेवल नहीं सही बैठ रहा है तो आप जो है उस तरह की प्रोसेस को बिल्कुल अच्छे से करिए, बीच में तकिया लगा के अच्छे से प्रोनिंग प्रोसेस को करिए, तो हमारे जो है लंग्स का जो oxygen लेवल है वो जल्दी जल्दी काम करने लगता है। तो गाइज अगर इस पे अगर देखा जाए तो हमारा जो पेशेंट है उसमें कई लोगों को हॉस्पिटल्स में पेशेंट को जो क्रिटिकल कंडीशन में उनको ना दे के उनको दिया जा रहा है जो अभी क्रिटिकल कंडीशन में नहीं है। तो ये भी हमारी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हॉस्पिटल्स कि जिनको क्रिटिकल कंडीशन है उन्हीं को oxygen अभी दिया जाए।
गाइस, कनाडा की एक कंपनी ने एक नोजल स्प्रे बनाया है जो कि कुछ नहीं, सिंपली हम नाक से डालते हैं और वो स्प्रे के जैसा होता है, इसमें कोई डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है। गाइस, सबसे बड़ी इसकी खासियत है कि 99% तक कोरोना के बैक्टीरिया को मारने में हमारे लिए हेल्प कर रही है, तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और इसे इजराइल और ब्रिटेन ने भी अप्रूवल दे दिया है। तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट को भी जल्दी से जल्दी इसे अर्जेंट अप्रूवल दे देना चाहिए ताकि ये जल्दी से जल्दी हमारे केसेस को कम कर सके। गाइस, इसी को देखते हुए, इस नोजल स्प्रे को देखते हुए भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India ने सेम टू सेम ऐसे स्प्रे बनाने का विचार किया है, लेकिन अभी उनको टाइम लगने वाला। और ये जो सेकेंड वेव है इसका पीक जो है पंद्रह मई को आना है, तो पंद्रह मई के या आसपास आना है, तो इस हमें जल्दी से अप्रूवल दे देना चाहिए ताकि जल्द लोगों की जान बचा सकता है ये। गाइस, अब बात करते हैं कि इंडियन अपनी vaccines को क्यों नहीं लगा पा रहा, क्यों अपनी vaccines को नहीं प्रोड्यूस कर पा रहा India. गाइस, हमारी जो vaccines का रॉ मटेरियल होता है वो America से आता है और America अभी हमारे एक्सपोर्ट पे जो है रोक लगा के बैठा हुआ है। जब हमने पूछा America से, से कि क्यों हमारे एक्सपोर्ट पे vaccines के रॉ मटेरियल्स पे रोक लगा दिए, तो उसकी तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया। तो फिर इसके बाद अजीत डोभाल जो हमारे India के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उनसे America के मिनिस्ट्री से बात हुई। तो और उसके बाद उससे पहले भी India के लोग जो है ट्विटर पे ट्रेंड करा रहे थे और India के बाहर के लोग भी, India के बाहर के देशों से भी ट्रेंड कराया जा रहा था कि India need oxygen, क्योंकि India में बहुत ज़्यादा क्राइसिस हो रही है oxygen की और vaccines की। तो India need oxygen, India needs, India people needs vaccines. तो इसके बाद America को लगा कि जो उसकी वर्ल्ड लीडर की छवि है वो धीरे धीरे ख़राब होने लगेगी। तो इसके बाद जो है India America के व्हाइट हाउस से एक नोटिस जारी किया गया कि अब India के एक्सपोर्ट पे जो प्रतिबंध लगा हुआ था वो हटा दिया जाएगा और India को रॉ मटेरियल्स दे दिए जाएंगे। उसी के साथ उसने कहा कि India को अर्जेंटली हम vaccines भी का रॉ मटेरियल भी देंगे, उसके साथ साथ हम वेंटिलेटर्स भी देंगे और कुछ मेडिसिन जो covid को संभालने में हेल्प करती हैं वो भी देंगे उसके। और जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनके लिए जो इंपॉर्टेंट थिंग्स यूज़ होती है जैसे कि पीपीई किट्स और भी कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं, उनको भी एक्सपोर्ट करेगा अर्जेंटली और बिल्कुल नम्रता से कहा है। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण बताया जाता है कि America का अचानक से मन बदल गया और India को एक्सपोर्ट करने लगा कि एक तो अजीत डोभाल का कारण बताया जाता है कि अजीत डोभाल क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, ऊपर से ये बहुत ही मतलब इंटेलिजेंट और इनकी कम्युनिकेशन इतनी अच्छी है कि किसी भी आदमी को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा कारण है अजीत डोभाल के बाद, उसके बताया जाता है जो इंडियन पीपल्स ने और बाहर की कंट्रीज के लोगों ने ट्विटर पे ट्रेंड कराया America के लिए कि America प्लीज़ हेल्प करिए India की, या India need vaccine है, India में नीड oxygen से, इसकी वजह से भी America बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है। खैर हमें क्या करना है, लेकिन अब पूरा दुनिया जानती है कि अगर हमें vaccines का रॉ मटेरियल मिलने लगा मिलने लगा तो हम पूरी दुनिया को कैपेसिटी रखते हैं कि पूरी दुनिया को हम vaccines दे सके। और मैंने पिछली वीडियो में भी अपनी कहा था, फार्मास्यूटिकल वाली वीडियो में, कि India के पास ही कैपेसिटी है पूरी दुनिया में इतनी वैक्सीन प्रोड्यूस करने की, और पूरे दुनिया के लिए ही भारत जो भारत ही पूरे दुनिया के लिए जीवनदाता बना हुआ है। सो गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe करना मत भूलना, और वीडियो कैसी लगी वो comment बॉक्स में लिख के जल्दी से बताओ। गाइस वीडियो को share कर दो क्योंकि बहुत मेहनत लगी वीडियो को बनाने में। तो चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।